अस्सलामुअलैकुम। ज़िंदगी की सच्चाई को समझना बहुत मुश्किल नहीं है। जिस तराजू में दूसरों को तोलते हो, कभी ख़ुद भी उसमें बैठ कर देखो। मोमिन वो नहीं जिसकी महफ़िल पाक हो, मोमिन वो है जिसकी तन्हाई पाक हो। मौत को याद रखना नफ्स की तमाम बीमारियों का इलाज है। बचपन में वालदैन तुम्हें शहज़ादे और शहज़ादियों की तरह पालते हैं तो तुम पर भी फ़र्ज़ है कि बुढ़ापे में उन्हें बादशाह और मलका की तरह रखो। यतीम का माल खाने वाला हज़ार यतीम खाने बनवाए, सुकून नहीं पाएगा। दूसरों के दर्द मिटाने वाले बन जाओ, अल्लाह तुम्हारे दर्द मिटा देगा इंशाअल्लाह। उनके दिल हमेशा रोशन रहते हैं जिनकी ज़ुबानें अल्लाह पाक के ज़िक्र से तर रहती हैं। नेक बनने के लिए ऐसे कोशिश करो जैसे खूबसूरत दिखने के लिए करते हो। ज़िंदगी में दो चीज़ें याद रखें, जब आप अकेले हों तो अपने ख़यालात का ख़याल रखें और जब आप लोगों के साथ हों तो अपने अल्फाज का ख़याल रखें। वो एक उंगली जो मुश्किल वक्त में आपके आंसू पोंछती है, उन दस उंगलियों से बेहतर है जो आपकी कामयाबी पर तालियां बजाती हैं। आज इंसान परेशान है क्योंकि उसके पास हर चीज़ के लिए वक्त है, सवाए नमाज़ पढ़ने के। हिम्मत मत हारो क्योंकि पहाड़ से निकलने वाली नहरों ने आज तक किसी से नहीं पूछा समंदर कितना दूर है। इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कितने कीमती, कितने काबिल और कितने अहम हैं। अगर आप नाकदरों के हाथ लगे हुए हैं तो आप बेकार हैं। ज़िंदगी ने दो चीज़ें तो ज़रूर सिखाई हैं, एक तो अपने में खुश रहना, दूसरे अपने अल्लाह के सिवा किसी से कोई उम्मीद न रखना। वक्त बहुत कुछ दे जाता है, अच्छी बुरी बातें, बहुत बड़े और गहरे ज़ख़म भी दे जाता है। फ़िक्र आखिरत वो चीज़ है जो इंसान को हर जगह, हर शर से महफूज रख सकती है। हकीकी ताल्लुक़ वही होता है जो वक्त, हालात, ज़रूरत और मिज़ाज के बदलने के बावजूद भी कायम रहे। आप अगर किसी की खुशी का ज़रिया नहीं बन सकते तो किसी के गम का सबब भी ना बने। ख़तरनाक वो होते हैं जो अंदर से बदसूरत हों। चेहरों की बदसूरती किसी को नुकसान नहीं पहुंचाती।
घर के बड़े घर की रौनकें साथ ले जाते हैं, उनकी खिदमत कीजिए। ये ज़िंदगी है, कोई फ़िल्म नहीं। यहाँ लोग परफेक्ट नहीं हो सकते, समझौते करने पड़ते हैं और ख़ामियाँ तो हर इंसान में मौजूद होती हैं। वाहिद अल्लाह ताला की मोहब्बत है जो हर मतलब से पाक होती है। वक्त वो तराज़ू है जो बुरे वक्त में अपनों का वज़न बता देता है। देखना कहीं ज़िंदगी आसान बनाते बनाते मौत ना मुश्किल हो जाए। तौबा करने वालों की सोहबत में बैठा करो क्योंकि वो सबसे ज़्यादा नरम दिल होते हैं। औरत जाहिल के लिए हवस और अक्लमंद के लिए रूह है। अजीब रिश्ता रहा कुछ इस तरह अपनों से, ना नफ़रतों की वजह मिली ना मोहब्बतों का सिला मिला। वक्त के समझाने का तरीक़ा सख्त और तल्ख़ होता है, मगर इसकी समझाई बात सारी उम्र के लिए समझ में आ जाती है। ये दुनिया करार की जगह नहीं, यहाँ चैन बस अल्लाह के ज़िक्र में है या इस शय में जिसे अल्लाह वजह तस्कीन बना दे। रिश्तों का सौदा हर रोज़ बदलता रहता है, मीठा, नमकीन, खारा, बस ये इस बात पर मुनहसिर है कि आप हर दिन इसमें क्या मिला रहे हैं। अपनी तवानाई दूसरों को वजाहतें देने में हरगिज़ ज़ाया ना करें क्योंकि लोग वही सुनना पसंद करते हैं जो उन्हें अच्छा लगता है। किसी की जलन करोगे तो कुछ ना पाओगे, हर हाल में अल्लाह का शुक्र करोगे तो गिन ना पाओगे। इंसान की सबसे खूबसूरत दुनिया ख़यालात की दुनिया है, जहाँ वो अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगी जी सकता है, चाहे वो चंद लम्हों की ही क्यों ना हो। किसी गमज़दा की आंख से आंसू चुरा कर इसके चेहरे पर खुशियाँ बखेरना अज़ीम नेकी है। सब्र ऐसे करो जैसे रोज़ा रख लिया, इस तसल्ली के साथ कि मगरिब की अज़ान होनी है। देर से ही सही मगर अल्लाह ज़रूर देता है। हमेशा अल्लाह से अच्छी उम्मीद रखें। अपना और दूसरों का ख़याल रखें, खुश रहें, खुशियाँ बांटें। अल्लाह हाफ़िज़।